हेलो नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम। दोस्तों ये शब्द दिख रहा है, क्या लिखा है? सिपाही। यानी ये जो सिपाही पकड़ा गया है इन चार के साथ, ये एक ट्रेलर है मात्र। क्या है ये? ये एक ट्रेलर है, फिल्म अभी खुलनी बाकी है। अब आपको इससे ये अंदाजा तो हो गया होगा कि इसकी एसआईटी जांच में इतनी आनाकानी क्यों हो रही है, क्योंकि इसमें बहुत बहुत बड़े चेहरे शामिल हैं दोस्तों, और ये चेहरे खुलेंगे, ये डेफिनेट है, खुलेंगे। क्यों? क्योंकि शेर शेरनियां इको ग्राउंड पर जमे हुए हैं, आमरण अनशन पर जमे हुए हैं। दोस्तों सबसे ज़्यादा दुख इसलिए होता है, इस देश की ये विडंबना है क्या कि जब जरूरत होती है, जब बच्चों को आपकी जरूरत है, तब उनमें से कोई भी नहीं आ रहा। वैसे देखो कितना फालतू का ज्ञान फैलते हैं, ये बेरोजगारी है, आपने ये क्या कर दिया, सिर्फ अपनी रोटी सेकने के लिए राजनीतिक परिप्रेक्ष्य देखकर चुनाव के टाइम पर आते हैं। अभी बच्चे उनके पास भी जा रहे हैं, उसके बावजूद भी कोई भी एक्शन इस पर नहीं लिया जा रहा। अरे आप में इतना मादा नहीं है, इतना दम नहीं है कि आप फिजिकली वहां पर प्रेजेंट हो, तो आप एक ट्वीट तो कर सकते हैं बच्चों के फेवर में। और ट्वीट करेंगे, किसी राजनेता का ट्वीट जाता है जो एमपी एमएलए होता है, उसका फर्क पड़ता है सरकार पर कि अगर इस मुद्दे को कुछ सॉल्व नहीं किया गया तो ये बड़ा रूप ले लेगा, और बड़ा रूप लेगा तो यूथ हमारी पार्टी से कट जाएगा। प्रेशर बनाना ही नहीं जानते, और इनकी हार का मुख्य कारण भी यही है, इसीलिए ये जीतते नहीं है दोस्तों। आज उनकी जरूरत है, आज कोई नहीं आ रहा। वैसे सब प्रधानमंत्री और मुख्यमंत्री बड़े बड़े लीडर बनते हैं। दोस्तों ये जो सिपाही है ना, ये सिर्फ एक ट्रेलर है, ध्यान रखना। अभी फिल्म बाकी है, इसमें बहुत बहुत बड़े लोग शामिल हैं, स्कैम बहुत बड़े लेवल पर हुआ है। एसआईटी जांच तो इसकी होकर रहेगी, ये श्योर है, इसकी एसआईटी जांच होकर रहेगी, और जो धांधलेबाज हैं वो बाहर होंगे। सभी ईमानदार बच्चे जो पास हैं और जो नहीं पास हैं उन सबको मौका मिलेगा, जरूर मिलेगा। साथियों बस जीत का यही नारा है कि जब कोई साथ न दे तो खुद के दम पर ही चीजें करनी चाहिए, और वो इस समय किए जा रहे हैं। जय हिंद, वंदे मातरम।